मुझे शक है को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मुझे शक है को इंग्लिश में कह सकते हैं आप I doubt, I doubt या I suspect. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे प्रदान की गई जानकारी की सटीकता पर शक है, तो आप कह सकते हैं I doubt the accuracy of the information provided. I doubt the accuracy of the information provided. या अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे समय पर कार्य पूरा करने की उनकी क्षमता पर शक है, तो आप कह सकते हैं I doubt his ability to complete the task on time. I doubt his ability to complete the task on time.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।